मुझसे बहुत सारे विद्यार्थी हमारे अलग अलग सेशंस में कमेंट करके ये कह रहे हैं कि सर आपने पहलवानों वाला मुद्दा नहीं लिया, पहलवानों। मैंने कहा कि भाई मैंने पहलवानों वाला मुद्दा जब से शुरू हुआ है तब से लेकर हर बार तो लिया है, पता नहीं क्यों मतलब अभी भी किसी को यह लगता है सर ने पहलवानों वाला मुद्दा नहीं लिया। मैं आपको बहुत सारे कमेंट दिखा दूंगा जिनमें बार बार लेकर इसी बात की चर्चा, आपने पहलवानों का मुद्दा नहीं लिया, कोई भी कम्युनिटी पोस्ट उठा लो आपने पहलवानों का मुद्दा नहीं लिया। अब मैं उनको प्रमाण दे दूं, भाई मैंने पहलवानों का मुद्दा फिर से ले लिया है, और भी दिखा देता हूं पुराने कितनी बार मैंने लिए हैं मुद्दे। दिखाओ भाई कहां गया, ये देखो भाई 27 अप्रैल 2023 का मुद्दा ये मैंने लिया था। इससे पहले ये 27 अप्रैल का हो गया, इससे पहले हमने Ankit Inspires India पर मुद्दा लिया है। हम ऑलरेडी कई बार इसके मुद्दे, दो बार तो मैं कवर कर चुका हूं, अब तीसरी बार कवर कर रहा हूं। बेटा हर न्यूज की ना अपनी एक वैल्यू और वेटेज होती है, हम उस हिसाब से चीजों को लेते रहते हैं। अभी अपडेट क्या है, रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया जिसको डब्ल्यूएफआई के नाम से जा रहे हैं, जिसको ब्रज ब्रजभूषण के कारण जो सुर्खियों में है, पहलवानों के कारण जो सुर्खियों में है, उनमें से जिनके खिलाफ अभी तक FIR नहीं हो रही थी, सुप्रीम कोर्ट के निर्देशन पर पुलिस ने इनके खिलाफ दो FIR दर्ज कर ली है। ये तो हुआ अपडेट, ठीक है ना। और अपडेट की अगर हम बात करें तो मैं आपको बता दूं, after Supreme Court prodding two FIRs, wrestlers say won't rest until WFI chief arrested. और अब निकलकर यह आ रहा है, जो ब्रजभूषण है, जो डब्ल्यूएफआई के अध्यक्ष हैं, प्रेसिडेंट हैं, उनकी जब तक गिरफ्तारी नहीं हो जाती तब तक पहलवान नहीं उठेंगे, ऐसा पहलवानों का कहना है। मामला क्या है अगर आपको डिटेल में जानना है तो कृपया करके आप एक बार के लिए इस सेशन को सुन लेना, और अगर आप नहीं सुनना चाहते हो तो मैं फिर से एक बार ब्रीफिंग आप सभी को दूंगा, दोबारा से भी दूंगा, ठीक है। फिलहाल अपडेट यह है कि दिल्ली पुलिस ने FIR फाइल करने के लिए कह दिया है। सीजेआई चंद्रचूड़ जो है उन्होंने डायरेक्ट किया है दिल्ली पुलिस को कि वो FIR एलिगेशंस जो इनके ऊपर लगे हैं, किस बात के लगे हैं, पहला लगा है सेक्सुअल हैरेसमेंट का for top human Indian wrestlers again against former WFI Brijbhushan Singh, और दूसरा चाइल्ड अब्यूज का भी इनके ऊपर पॉक्सो एक्ट के तहत भी इनके ऊपर FIR हुई है, और सुप्रीम कोर्ट के कहने पर वो केस दर्ज किया गया। असल मामले में जो इंडिया में इस विषय पर डिबेट चल रही है वो किस बारे में चल रही है मैं वो बता दूं आपको। डिबेट इस बात पर चल रही है कि ये तो वो महिलाएं हैं या फिर ये वो पहलवान हैं जो कि पदक जीतकर भारत के लिए आई हैं, इन्हें एक व्यक्ति के खिलाफ केस करवाने के लिए धरना देना पड़ता है, साथ में सुप्रीम कोर्ट के कहने पर तब जाकर इस व्यक्ति के खिलाफ केस दर्ज होता है। अर्थात जो हम लोग कहते हैं कि देश में सुरक्षित हैं महिलाएं, जब पहलवानों को भी सेक्सुअल हैरेसमेंट का केस दर्ज कराने के लिए, जो भारत के लिए इतने रिकॉग्नाइज्ड हैं, उन्हें केस दर्ज कराने के लिए सड़क पर बैठना पड़ रहा हो, तो ऐसी स्थिति में महिलाओं की सुरक्षा की क्या बात की जाए।
यह बड़ा सवाल है। मतलब इस सवाल की वजह से इस मामले में लोग जो हैं वो क्रिटिसाइज कर रहे हैं केंद्र सरकार को। केंद्र सरकार का क्रिटिसिज्म किस बात पर हो रहा है कि आपने अब तक इस पर कोई कार्रवाई क्यों नहीं की। कार्रवाई से मतलब है कि भाई इस व्यक्ति को अभी तक अरेस्ट क्यों नहीं होने दिया, इसके खिलाफ अभी तक FIR दर्ज क्यों नहीं हुई। ठीक है, ये असल मुद्दा ये है। मुद्दा आंसर ये नहीं है कि FIR दर्ज हो गई चलो काम हो गया, नहीं, बैठना पड़ा तब जाकर दर्ज हुई। यानी कि किसी आम व्यक्ति की तो सुनवाई हो ही नहीं सकती। आज देश की लोकसभा में एक तिहाई सांसद ऐसे हैं, हमारी संसद में एक तिहाई सांसद ऐसे हैं जिनके ऊपर किसी ना किसी प्रकार की FIR दर्ज है। तो ये अपराधकरण जो हो रहा है, अगर ऐसा है तो फिर इसकी जांच कौन करेगा? और अगर माननीय जो लोग हैं उन्हीं पर केस दर्ज नहीं किया जा सकेगा तो आम जन में विश्वास कैसे आएगा कानून के प्रति? सवाल यह बड़ा बना हुआ है। ठीक है, उम्मीद है आपको असली प्रश्न जो मुद्दा है ना जिसको लेकर के लोग व्याकुल हैं वो ये है। ठीक है, अब आप पूछेंगे सब दर्ज हो गई क्या FIR? बिल्कुल हो गई। किन मामलों में हुई है? तो यहां पर एक नाबालिग रेसलर से यौन शोषण के मामले में बृजभूषण पर पॉक्सो एक्ट के तहत केस दर्ज किया गया। ये पॉक्सो क्या होता है आपको बताएंगे, मतलब इसके बारे में डिटेल्स भी बताएंगे, लेकिन फिलहाल के लिए समझ लीजिए बाल यौन शोषण से संबंधित कानून है ये, है ना। अच्छा, निर्भया के मामले में भी इसकी बहुत चर्चाएं हुई थी, आपको यदि याद हो। और दूसरी जो FIR है वो छह अन्य महिला रेसलर्स के यौन शोषण के आरोप में दर्ज हुई है। अब ये जब कहानी चल रही है पैरेलली तो एक दिमाग में बहुत बड़ा प्रश्न खड़ा होता है, और वो प्रश्न क्या है, ये पूरी कहानी सुन लीजिए। 21 अप्रैल को एक नाबालिग समेत सात महिला रेसलर्स ने बृजभूषण के खिलाफ यौन शोषण की शिकायत की थी और केस दर्ज ना होने पर रेसलर ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की थी और सुनवाई के दौरान पुलिस ने डब्ल्यूएफआई अध्यक्ष के खिलाफ केस दर्ज करने की बात कही थी। देखो, एक पक्ष तो ये हो गया। एक पक्ष क्या है, इनकी मांग थी केस दर्ज किया जाए, केस दर्ज किया जाए, पुलिस ने केस दर्ज नहीं किया, ये पुलिस की गलती है और पुलिस की गलती अगर है तो पुलिस पर कार्रवाई होनी चाहिए। और सुप्रीम कोर्ट को इंटरफेयर करना पड़ा केस दर्ज कराने के लिए, इससे बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण कुछ भी काम नहीं हो सकता। लेकिन दूसरा जो पक्ष है, यानी कि जो बृजभूषण का पक्ष है, वो क्या है? पक्ष ये है कि आपने आरोप तो लगा दिए। देखिए, अगर कल को आप खड़े हो जाएं और आप ये कहें कि इस व्यक्ति ने चोरी की है, आपका ये आरोप है, और आरोप जिस व्यक्ति पर आप लगा रहे हो उस आरोप के आधार पर अगर केस दर्ज होने लग जाएं तो फिर तो इस दुनिया में बचेगा कौन? आज मैं आपके साथ में जुड़ा हुआ हूं, कल आपके दिमाग में आ जाए कि यार इस आदमी के मजे लेने हैं, चलो केस दर्ज कराने चलते हैं। किस बात का? पुलिस में केस दर्ज कराने चलते हैं इस बात का कि इस आदमी ने चोरी की है।
बोले ये क्या है? ये आरोप है कि आपने चोरी की है या आपने मेरे साथ छेड़छाड़ की है, ठीक है, ये आरोप हुआ। अब छेड़छाड़ का आरोप लगा, आरोप के पक्ष में होते हैं एविडेंस। पुलिस ऐसे किसी भी, अगर आरोप पर ही पुलिस काम करने लग जाए तो भाई साहब हमारे देश में पुलिस थानों में पैर रखने की जगह ना मिले। तो पुलिस इस समय क्या करती है? पुलिस इस समय जो आरोप लगाने व्यक्ति आया है उसी से पूछती है, भैया प्रिलिमिनरी जानकारी दो इस बात की, मसला क्या है, आपके पास गवाह क्या है इस बात का। यानी एक प्रकार से जो छानबीन करने का केस है ना, कि पुलिस जाए और जांच करे कि भाई इसके आरोप सही है या नहीं, असल में पुलिस ये नहीं करती है। पुलिस आपसे ही प्रिलिमिनरी इंक्वायरी करती है कि भाई जरा बताओ आपके पास इस तरह का आरोप लगाने का आधार क्या है। फिर आप आधार बताते हो। पुलिस उस बात की पहले जांच करती है। अगर मान लीजिए कल को अपोजिशन में या सरकार के पक्ष में और विपक्ष में इतने सारे नेता हैं, ऐसे तो एक नेता दूसरे नेता पर आरोप लगाकर कि सर इन्होंने फलाने सिंह को मरवाया था, बोले करो FIR इसके ऊपर, और मर्डर का आरोप लग रहा है, मर्डर का आरोप लग रहा है, बोले केस दर्ज करो। पुलिस ऐसे भिड़ते ही FIR दर्ज नहीं करती है। पुलिस क्या करती है इस केस में? प्रिलिमिनरी इंक्वायरी करती है। प्रिलिमिनरी इंक्वायरी का मतलब क्या होता है? प्रथम जांच करती है खुद से कि भाई जरा बताओ मामले में क्या क्या हुआ था, अपने पक्ष बताओ क्या है। बोले सर देखो हम उस दिन यहां गए थे, ये व्यक्ति हमारे साथ था, इस व्यक्ति ने हमारे साथ ये किया। बोले प्रमाण क्या है इस बात का? बोले आप वहां चल के कैमरा देख सकते हो, नंबर एक। नंबर दूसरा, आप मेरे शरीर पर पड़े हुए ये निशान देख सकते हो। तीसरा, आप उस व्यक्ति से पूछ सकते हो जो वहां पर उपस्थित था। ये तीन चार प्रकार के प्रमाण होते हैं। कई कई प्रकार के प्रमाण दिए जाते हैं। मौखिक प्रमाण होता है, एविडेंस का प्रमाण होता है, मतलब ये आप उसका एविडेंस, इंडिया का एविडेंस अलग एक्ट अलग से ही है, उसके तहत कुछ प्रावधान है किस किस प्रकार के प्रमाण लिए जाते हैं, और उनकी अपनी अपनी वैल्यू होती है पुलिस के केस में कि सबसे ज्यादा एविडेंस की वैल्यू इसकी मानी जाएगी, फिर इस तरह की वैल्यू मानी जाएगी, इस प्रकार से वैल्यू किया गया, कैटेगराइज किया हुआ है एविडेंसेस को, ठीक है। जब पुलिस कंफर्म हो जाती है कि हाँ भाई ये आरोप तुम जो लगा रहे हो ये सही है, तब पुलिस दर्ज करती है FIR. अभी तक केस में क्या हो रहा था कि दिल्ली पुलिस में जब ये 21 अप्रैल को मामला गया, आज आप 1 मई को यह जानकारी सुन रहे हैं, तो दिल्ली पुलिस इस मामले में प्रिलिमिनरी इंक्वायरी कर रही थी। प्रिलिमिनरी इंक्वायरी का मतलब कि भाई ये जांच ही कर रही थी कि ये आरोप सही है कि नहीं है। जब सुप्रीम कोर्ट ने भी पूछा कि क्या चल रहा है भाई, अब तक केस दर्ज क्यों नहीं हुआ, सामने वाला शिकायत कराने आया था, तुमने से केस क्यों नहीं दर्ज किया? बोले सर हम सबके लिए उसी तरह से चलेंगे जैसे इनके लिए चल रहे हैं, हम जगह पहले प्रिलिमिनरी इंक्वायरी करेंगे फिर उस केस को दर्ज करेंगे। अच्छा, इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने खुद से इंटरफेयर करके क्या कह दिया है, नहीं नहीं नहीं, पहले केस दर्ज करो।
अब केस दर्ज हो चुका है, इसका मतलब है कि FIR में जो पहली जो मतलब आपने जानकारी दी है उसमें आपने चार्जेस भी डिक्लेयर कर दिए कि इन इन धाराओं के तहत जांच की जाएगी, यानी केस को एक दिशा दे दी गई है कि आप दो दो दिशाओं में आप जांच करें। पहला कि क्या इन्होंने छह महिलाओं के साथ में, छह महिला रेसलर्स के साथ में यौन शोषण किया, इस विषय पर जांच करें, और क्या इन्होंने एक नाबालिग का यौन शोषण किया, इस मामले में जांच करें। अब FIR अगर हो चुकी है तो इसका मतलब है कि अरेस्ट भी होगा। भाई जब FIR दर्ज हो चुकी है तो उस FIR में जिन धाराओं में FIR दर्ज हुई है उनके तहत गिरफ्तारी भी होनी चाहिए। अब गिरफ्तारी में दो प्रकार के अपराध होते हैं, मतलब एक गंभीर अपराध और एक कम गंभीर गंभीर अपराध, संज्ञेय मतलब कॉग्निजेबल ऑफेंस और नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस। इसमें जो गंभीर अपराध है जिसमें हत्या भी शामिल है, जिसमें कि मतलब डकैती के साथ हत्या भी शामिल है, साथ में मतलब ये आ, क्या कहते हैं आपका बलात्कार शामिल है, पॉक्सो एक्ट शामिल है, इन केसेस में जमानत नहीं होती है। अर्थात यदि किसी व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया तो जब तक जांच चलेगी तब तक वो व्यक्ति सलाखों के पीछे रहेगा। तो खिलाड़ियों की मांग है कि जब FIR पॉक्सो एक्ट के तहत दर्ज कर ली गई है तो भाई गिरफ्तारी क्यों नहीं कर रहे? मुद्दा यह है कि आप लोग गिरफ्तारी क्यों नहीं कर रहे? अब पहले इसको अरेस्ट करो। FIR का मतलब भी क्या निकला, जब तक वो गिरफ्तार नहीं होगा तब तक FIR का कोई मतलब नहीं है। इस वजह से यहां पर इनके द्वारा इस तरह का धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। अब अगेन आप पूछेंगे सर इस प्रकार से तो सुप्रीम कोर्ट के दबाव में आकर पुलिस ने केस दर्ज कर लिया, दर्ज कर लिया, पुलिस को अभी भी नहीं पता है और पॉक्सो के तहत इसको गिरफ्तार किया जाएगा। पॉक्सो की फिर जांच करनी है, क्योंकि पुलिस उस जांच के आधार पर चार्जशीट तैयार करती है खुद की कि हां साहब ये इस इस प्रकार से दोषी है, हमने ये जांच कर ली है, फिर वो कोर्ट में जाकर पेश होती है। तो पुलिस की जांच में चार्जशीट क्या वाकई में इस बात को पाएगी, ये अपने आप में मामला बड़ा है। पॉक्सो का आरोप लगा है तो इसकी गिरफ्तारी टेक्निकली हो जानी चाहिए, ठीक है ना। अगर पॉक्सो एक्ट का मामला है और FIR दर्ज हो चुकी है तो इसका मतलब गिरफ्तारी भी हो जानी चाहिए। तीन खिलाड़ी हैं, विनेश फोगाट और इनके साथ साथ बजरंग पूनिया और साक्षी मलिक, तीन लोग जो हैं, तीन बड़े चेहरे हैं जो आकर के इस मुद्दे में सबसे पहले हाईलाइट हुए थे। मामला शुरू हुआ था सबसे पहले 18 जनवरी से। 18 जनवरी को साक्षी मलिक, बजरंग पूनिया और विनेश फोगाट जो है वो जंतर मंतर पर धरना प्रदर्शन शुरू किए थे। उनका आरोप था कि अध्यक्ष बृजभूषण सिंह जो हैं उनके वो और उनके साथ के जो अन्य कोच हैं वो यौन उत्पीड़न करते हैं। 19 जनवरी को खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने रेसलर्स की बातचीत, उन्हें बृजभूषण सिंह के जवाब का इंतजार करने को कहा। 20 जनवरी को पहलवानों ने ऐलान किया कि न्याय मिलने तक कोई कैंप ज्वाइन नहीं करेंगे। 21 जनवरी 2023 को भारतीय ओलंपिक एसोसिएशन ने जांच कमेटी बनाई। इसी दिन अनुराग ठाकुर ने रेसलर्स के साथ लंबी मीटिंग और फिर धरना खत्म किया। तो अनुराग ठाकुर मिले तब जाकर के धरना खत्म हुआ। 23 अप्रैल को, अब देखिए 21 जनवरी के बाद पूरे तीन महीने, जनवरी से फरवरी, फरवरी से मार्च, मार्च से अप्रैल, पूरे तीन महीने निकलने के बाद में, तीन महीने बाद भी जब कुछ नहीं हुआ तो रेसलर विनेश फोगाट, साक्षी मलिक और बजरंग पूनिया आकर जंतर मंतर पर फिर धरना देने बैठ गए।
28 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होती है और सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता पुलिस की तरफ से कहते हैं कि FIR दर्ज की जाएगी और देर शाम को ब्रजभूषण खिलाफ केस दर्ज कर दिया जाता है। उनतीस अप्रैल को जाकर प्रियंका गांधी इनसे मिलती हैं। अब हो क्या रहा है, अब तक ये जो मामला था ना, कई दिनों तक, मतलब आप ये पकड़कर चलिए कि जब तक ये पहले वाला मामला हुआ या फिर जब तक राजनेता मिलना शुरू नहीं किए थे तब तक ये खिलाड़ियों का मामला था। खिलाड़ियों का मामला था मतलब खिलाड़ी अपनी लड़ाई खुद लड़ रहे थे। उसके बाद में अब राजनीतिक समर्थन मिलने लग गया, अपोजिशन को ये एक मंच मिल गया है। आम आदमी पार्टी हो या खाप पंचायतें हो या कांग्रेस हो, जो भी राजनेता अपना मतलब इसमें वो चाहते हैं स्टेक की हाँ इससे सरकार को नुकसान पहुंचाया जा सकता है, वो अब इनके साथ में खड़े हो गए हैं। असल मायने में ब्रजभूषण सिंह का खुद का कहना भी यही था कि ये मुद्दा ये नहीं है कि यहां पर प्रदर्शन किस बात का हो रहा है, मुद्दा इस बात को राजनीतिक बनाने का ही है। बोले कैसे? तो उनका जो पक्ष है वो ये है कि ये सब की सब जितने भी खिलाड़ी धरना प्रदर्शन दे रहे हैं वो केवल एक ही अखाड़े से बिलोंग करते हैं और उस महादेव, उस अखाड़े का नाम है महादेव अखाड़ा, अगर मैं सही हूं तो उसका नाम है महादेव रेसलिंग अकादमी। जैसे जैसे बहुत सारी अकेडमी से लोग खेलते हैं तो अखाड़े जो हैं, तो उनमें से जो लड़कियां इस आरोप को लगा रही हैं वो महादेव रेसलिंग अखाड़े से हैं और इसका संबंध जो है वो एक सांसद हैं हरियाणा के जिनका नाम है दीपेंद्र हुड्डा, बोले उनके साथ है। तो ये महादेव रेसलिंग अखाड़े से जुड़े हुए हैं। दीपेंद्र हुड्डा जो हैं वो इस महादेव रेसलिंग अखाड़े से जुड़े हुए इन लोगों को मेरे खिलाफ भड़का रहे हैं। अब आप पूछेंगे ऐसा क्यों? देखिए रिसेंट डेज में आप लोगों ने एक चीज नोटिस की होगी और वो क्या है, भारत ने चाहे कॉमनवेल्थ हो, चाहे ओलंपिक्स हो, चाहे एशियाड गेम्स हो, उनमें पहलवानी में जबरदस्त प्रदर्शन किया है। फिल्में भी बनी है, दंगल जैसी फिल्म बनकर अपने देश में आई है। पहलवानी हमारे देश में फिर से बूम पकड़ने लगी है। यानी अगर हम मैच की बात करें तो क्रिकेट, क्रिकेट के बाद में मतलब ये क्रिकेट के कई प्रारूप जो हैं इंडिया में जो आ रहे हैं, ये बीच बीच में कबड्डी भी निकल कर आई, लेकिन इंडिया में अचानक जिस गेम ने काफी ज्यादा मेडल्स बटोरे हैं वो है रेसलिंग। अब जब रेसलिंग आई है तो रेसलिंग में लोगों का रुझान भी आया है और रुझान के साथ साथ सरकारी इन्वेस्टमेंट भी आया है। इन्वेस्टमेंट आया है तो इन्वेस्टमेंट के बाद ये बिल्कुल जैसे बीसीसीआई एक इतना करोड़ों का एक बहुत बड़ा एसोसिएशन है, ऐसे ही अब WFI wrestlers federation of India भी एक बहुत क्रीम पोजीशन बनती जा रही है। इस क्रीम पोजीशन पर कौन बैठे, असल में अब उसके चुनाव का भी मुद्दा पैरेलली चलने लगा है। ब्रजभूषण सिंह जो हैं ये डब्ल्यूएफआई के अध्यक्ष हैं, सांसद होने के साथ साथ उसके अध्यक्ष भी हैं। अब जब वो अध्यक्ष हैं तो अध्यक्ष पद के लिए चुनाव होने वाले हैं, चुनाव होने वाले हैं और ब्रजभूषण सिंह लंबे समय से उसके अध्यक्ष बने हुए हैं। मतलब सीट मलाईदार है और मलाईदार पर ब्रजभूषण सिंह बैठे हुए हैं लंबे समय से।
खिलाड़ी जो खेलते हैं वो महादेव रेसलिंग अकादमी के हैं, जो कि हरियाणा के हैं। हरियाणा के सांसद दीपेंद्र हुड्डा हैं। कहने का मतलब कुछ इस प्रकार से हो रहा है, हरियाणा के लोग खेल रहे हैं, हरियाणा के लोग जीत रहे हैं, कमा के कहीं कोई और ले जा रहा है। कुल मिलाकर बात है, अब कोई सीधा तो ये नहीं कह सकता देखो भ्रष्टाचार किया इसने। अब भाई जिसको इतने पद पर बैठना है, मतलब चीजों में जो की पोजीशंस आती हैं वो किसी ना किसी प्रकार से, मतलब अलग अलग प्रकार से, जैसे हमारे राजस्थान के अंदर राजस्थान क्रिकेट जो वो है आरसीए है, उसमें वैभव गहलोत जी जो गहलोत जी के बेटे हैं वो की पोजीशन पर बैठे हुए हैं। ऐसे ही बीसीसीआई के अंदर अमित शाह जी के बेटे जो हैं जय शाह जी, वो की पोजीशन पर बैठे हुए हैं। पैसा बहुत है ना खेलों में भाई। डब्ल्यूएफआई के अंदर बृजभूषण सिंह की पोजीशन पर बैठे हुए हैं। तो ऐसी स्थिति में या पोजीशन का वॉर चल रहा है, ये बृजभूषण का कहना है कि भाई कुल मिलाकर मुद्दा यह है कि इसको राजनीतिकरण करो, मुझे इस चीज से बाहर निकालो, मुद्दा हरेसमेंट का नहीं है, मुझे डिस्क्वालीफाई करने का है। ठीक है, फिलहाल के लिए चुनाव तो टाल दिए गए हैं, लेकिन अगर मामला राजनीति का भी है लेकिन आरोप अगर सत्य है तो उनकी जांच होनी चाहिए, और जब जांच होनी चाहिए तो ऐसी स्थिति के अंदर पुलिस का जो काम है वो यहां से आगे बहुत महत्वपूर्ण होगा। बात करें अगर गिरफ्तारी की तो बृजभूषण सिंह के खिलाफ चूंकि पॉक्सो एक्ट और सेक्सुअल हैरेसमेंट के केस दर्ज हुए हैं तो ऐसी स्थिति में तो गिरफ्तारी तय है, और गिरफ्तारी कब होती है अब ये पुलिस के ऊपर है। पॉक्सो एक्ट के तहत ये व्यवस्था की गई है और केस दर्ज करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने पहले ही कह रखा है कि जैसे ही पॉक्सो एक्ट का मामला दर्ज हो तुरंत व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया जाना चाहिए। यह बहुत बड़ी बात है। क्यों गिरफ्तार करना चाहिए, उसके पीछे चार बड़े कारण है। अपराध संगीन होगा, अपराधी समाज के लिए खतरा हो सकता है, सबूतों को गवाहों को मिटा सकता है, धमका सकता है, अपराधी भी भाग सकते हैं, इस वजह से ये काम किए जाते हैं। ठीक है, बृजभूषण सिंह के खिलाफ महिला की लज्जा भंग करने का आरोप लगाया, जिसकी वजह से आईपीसी की इन धाराओं के तहत केस दर्ज किया गया। ये आपके सामने सारी जानकारियां मैंने दे दी हैं, तो उम्मीद है आपको सारी बातें समझ में। बात करें पॉक्सो की, तो पॉक्सो एक्ट है the protection of children from sexual offence act, जिसके कारण ये चीज बनकर आई है। ठीक है ना, उम्मीद है आप सभी साथियों को ये बात समझ में आ गई होगी। पॉक्सो के बारे में सवाल पहले भी पूछे जा चुके हैं। बाकी आप अपनी तरफ से पूरी तरह से जो आपकी राय है वो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। पॉक्सो वगैरह के बारे में ढंग से पढ़ लेना, ये क्वेश्चन पेपर के अंदर पूछे जाने वाली चीज है। क्लियर? कंटेंट बनाने के लिए एक बेहतरीन टीम का आयोजन, मतलब हायर करने का कल आयोजन किया था। बड़ी मात्रा में हमारे साथियों ने यहां पर आकर पार्टिसिपेट किया। इसमें से बड़ी मात्रा में हमने अपनी टीम के लिए लोग सेलेक्ट भी किए हैं। जल्दी ही ये काम करेंगे और आपके पास पहुंचेंगे। जैसे मैंने आपको बताया, ई बुक हमारी आ चुकी है, नए बैचेस आएंगे। नया बैच सारथी के नाम से नया बैच आ रहा है। नया बैच आएगा, जब आएगा तभी आपको उसमें एडमिशंस दिए जाएंगे। फिलहाल के लिए एडमिशन क्लोज है। तब तक आप हमारे एप्लीकेशन पर जाइए, आराम से ई बुक वगैरह एक्सप्लोर करिए, डेमो क्लासेस आप देख सकते हैं। गूगल प्ले स्टोर पर हमारा Apni Pathshala एप्लीकेशन उपलब्ध है। Go and get the subscription right now. Thank you so much.